Hello everyone, hope you all are doing well. So जी आज काफ़ी लंबा सारा व्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यार यहाँ पे था सुबह सुबह का टाइम, तकरीबन आठ नौ बजे हुए थे। तो मीरब ना आजकल उसकी तबीयत तो कुछ फ्लू वगैरह हुआ हुआ है, तो सुबह काफ़ी जल्दी उठ जाती है, तो उसके साथ मैं भी उठ जाती हूँ। तो बस यहाँ पे ना मैं सुबह उठी तो मैं अपने हस्बैंड के लिए, अपनी नंद, उसके बेटे, सबके लिए लस्सी बना रही थी। ख़ुद मैं लस्सी नहीं पी रही मीरब की वजह से आजकल, तो उन सबको लस्सी बना के दी है मैंने। तो यहाँ पे लस्सी मेरी हो गई थी रेडी। उसके बाद मैंने अपनी मदर इन लॉ और फादर इन लॉ के लिए नाश्ता बनाया, साथ ही जो है वो मेरी नंद ने कहा मुझे भी बना दो, तो बस मैंने उन लोगों को नाश्ता बना के दिया। साथ में हेल्पर आई हुई थी, ममा लोगों की तरफ कपड़े वॉश कर रही थी और इधर भी कुछ काम करती फिर रही थी, उसके लिए नाश्ता बनाया। सब लोगों को नाश्ता वगैरह बना कर देने के बाद किचन वगैरह साफ़ किया और फिर मैं ना चली गई थी मीरब को नहलाने के लिए। तो मेरा यही होता है कि मैं ख़ुद नाश्ता तब तक नहीं करती जब तक मैं मीरब को नहला धुला के अच्छे से साफ़ सुथरा ना कर दूँ, अपना रूम ना सेट कर लूँ ना, तो मेरा नाश्ता करने का दिल नहीं करता, मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं होती। तो बस यहाँ पे सारा काम करके मैं चली गई थी। फिर मैंने मीरब को नहला धुला के फ्री हुई, फिर मैंने नाश्ता किया और नाश्ता करने के बाद किचन वगैरह साफ़ करके ना मैंने मीरब के लिए पानी बॉयल होना रख दिया था, जिससे ना जिसमें उसका फीडर बनाती हूँ। तो प्लीज़ यार अगर आप लोग मिनरल वाटर ले रहे हो तो वो तो बिल्कुल बेस्ट है, लेकिन अगर आप वो नहीं यूज़ कर रहे हैं ना तो एटलीस्ट पानी को बॉयल करके बच्चों के लिए यूज़ किया करें, क्योंकि जितना मर्ज़ी साफ़ पानी है उसमें जर्म्स हो ही जाते हैं। और जब पानी बॉयल हो जाए ना तो उसके बाद इस तरह से कवर करके रख दिया करें ताकि जो भी जर्म्स वगैरह जो कुछ भी है ना वो सब कुछ नीचे बैठ जाए, ठीक है। तो बस यहाँ पे जो है ना फिर मैंने अपने मदर इन लॉ के लिए चाय वगैरह बनाई और उसके बाद जी यहाँ पे मैं आ गई थी केक बनाने के लिए, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह आज मीरब हो गई है थ्री मंथ्स की। तो मेरा दिल था इसकी थ्री मंथ सेलिब्रेशन करने का, तो मैंने सोचा कि आज जो है ना वो केक हम लोग ख़ुद बनाएंगे घर में। तो बस यहाँ पे एक इजी सी केक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि मैक्सिमम आधे घंटे की रेसिपी होगी, लेकिन मेरी रेसिपी काफ़ी लंबी हो गई थी क्योंकि बीच में मेरे हस्बैंड उठ गए थे और मुझे और काम करने पड़ गए थे। तो बस यहाँ पे हमने क्या करना है कि आधा कप दूध का ले लेना है, उसमें एक चम्मच सिरका डाल के रख देना है। हमारा जो जब दूध फट जाएगा ना तो ज़बरदस्त सा बटर मिल्क रेडी हो जाएगा। इसको हमने कवर करके रख देना है, उतनी देर में हमने बाकी की चीज़ें तैयार कर लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग एक बोल ले लेंगे, बोल के अंदर हमने पौना कप जो है ना वो डाल लेना है ऑयल का, और साथ में हम लोगों ने डेढ़ कप जो है ना वो पिसी हुई चीनी का ऐड कर देना है, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने चीनी ऐड ही की थी कि ना इसमें मेरे हस्बैंड उठ गए तो उन्हें नाश्ता वगैरह बना के देना था, रूम शूम साफ़ करना था, तो बस मैं ये चीनी ना यहीं पे बीच में छोड़ के चली गई थी। तो इसकी वजह से जो है ना वो चीनी ऑयल जो है वो थोड़ा सा हार्ड हो गया था चीनी के साथ, तो इसका टेक्सचर थोड़ा सा चेंज हो गया था। शायद आपका टेक्सचर मेरे केक से थोड़ा सा इस वजह से चेंज हो सकता है।
अच्छा नाश्ता जब मैं बनाने आई ना तो यहाँ पे पानी हो चुका था ठंडा, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को बता दूँ कि अगर बॉयल किया हुआ पानी आपने डालना है ना तो पानी को बिल्कुल भी हिलाना नहीं है और इस तरह से बिल्कुल एहतियात से डालना है ताकि जो एंड पे थोड़ा सा पानी होना, ये देख सकते हैं आप पैन के साथ नीचे कैसे ग्रीस सी लगी हुई है, यही सारे वो जर्म्स होते हैं। इसको आपने और थोड़े से एंड वाले पानी को आपने छोड़ देना है। उसके बाद जी बस नाश्ता वगैरह दिया और फिर मैंने अपने बालों पे करनी थी ऑयलिंग, जो कि आज मैं कर रही हूँ ज़ी ऑर्गेनिक्स के ऑयल्स के साथ। मैं कभी मैं premium hair growth oil use कर लेती हूँ और कभी वाइटैलिटी ऑयल यूज़ कर लेती हूँ। दोनों के रिजल्ट्स बहुत कमाल है। अगर आपने ऑर्डर करना है तो नीचे दिए हुए हुए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। अच्छा जी, उसके बाद मैं आ गई थी वापस आके मैंने जो है ना चीनी और ऑयल को अच्छे से बीट कर लिया था। बीट किया हमने तकरीबन दो से चार मिनट तक। उसके बाद हम लोगों ने क्या है, तीन अंडे लेने हैं रूम टेम्परेचर पे। सारी चीज़ें हमारी रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। तीनों अंडों को डाला और डाल के हमने अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसका जो मिक्सचर है ना वो हल्का हल्का सा फ्लफ़ी हो जाए। और साथ ही जो दूध था ना वो उसमें से हाफ़ दूध मैंने डाला था। उसके बाद हमने क्या किया है, एक चम्मच इसके अंदर हम लोगों ने डाल दिया है वनीला एसेंस और इस मिक्सचर को हमने कर देना है साइड पे। अब हमने ना सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेना है। हमारे पास जो है ना वो दो कप है मैदा, उसके बाद दो चम्मच है मेरे पास ये कॉर्नफ्लावर और इसके अंदर एक चम्मच मैं ना डाल दूँगी बेकिंग पाउडर का, ठीक है। कॉर्नफ्लावर और ये बटर मिल्क जो है ना इसको डालिएगा, लाजमी ट्राई कीजिएगा इस तरह से केक, बिल्कुल बाज़ार वाला परफेक्ट केक इससे बन के रेडी होता है, ठीक है। बेसिकली ये रेसिपी जो है ना ये मेरी सिस्टर की रेसिपी थी, तो मैं उसी को ट्राई कर रही थी कि आखिर कितना परफेक्ट केक बनता है। तो बस यहाँ पे हम लोग बना रहे थे केक और ये सारी चीज़ें जो है ना अब हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स इनको डाल देना है हमने ये अपने अंडों वाले मिक्सचर में और आहिस्ता आहिस्ता डालकर हमने इसको हाथ के साथ मिक्स करते जाना है। अब हमने जो है ना इस टाइम पे बीटर यूज़ नहीं करनी, ठीक है। और हमने इसको बहुत ज़्यादा देर मिक्स नहीं करना, बस ये जब सारा मिक्स हो जाएगा ना हमने छोड़ देना है। और यहाँ पे देखें जी, ये कंसिस्टेंसी अगर है ना आपके केक की तो ये परफेक्ट है कि मतलब अगर आप इस तरह से स्पैचुला के साथ उठाकर केक को इस तरह से हिला रहे हैं तो आपको इस तरह से पैचेस बन रहे हैं ना, तो मतलब परफेक्ट है आपके केक की कंसिस्टेंसी। अब हमने क्या करना है, इस सारे प्रोसेस से पहले हम लोगों ने ना अपना जो है अवन या फिर जैसे भी आपने केक बेक करना है पैन वगैरह में ना, वो आपने प्री हीट कर लेना है। मैं इस दफ़ा कुकर में बेक कर रही थी तो मैंने कुकर ऑलरेडी रखा हुआ था और इस दफ़ा ना कुकर में मैंने नीचे नमक डाला था, उससे भी बहुत अच्छा केक बेक हो गया था, ठीक है। अब यहाँ पे पैन को मैंने कर लिया है ग्रीस, ग्रीस करके इसके अंदर कागज़ वगैरह लगा लिया और इसमें अब हम अपना सारा मिक्सचर ऐड कर देंगे। और मैं ऐड करने के बाद ना हम लोगों ने अच्छी तरह से किसी ना सख्त सरफेस पे रख के ना इसको टैप टैप करके इसके सारे बबल्स निकाल लेने हैं। उसके बाद बस मैंने इसको रख दिया था कुकर में, लेकिन कुकर में रखते हुए मुझसे एक मिस्टेक हो गई थी कि थोड़ा सा हिल गया था, जिसकी वजह से मेरा केक जो है ना वो सेंटर से थोड़ा सा बैठ गया था, इसलिए आप लोगों ने एहतियात से रखना है। उसके बाद मैं आई जब वापस तो ना यहाँ पे मेरे फादर इन लॉ लेकर आए हुए थे फ्रूट्स वगैरह, क्योंकि मेरी जो सिस्टर इन लॉ और मदर इन लॉ सबको घर में तकरीबन ना बुखार हो रहा है। तो ये जो मीठे होते हैं ना, इनसे बुखार, अनार से, इन चीज़ों से बुखार ठीक हो जाता है। तो बस सबको मैंने फ्रूट्स वगैरह कट करके दिए, फ्रूट्स जो बाकी के थे वो वॉश करके रखे हैं। इतनी देर में मेरा केक जो है ना वो मेरा तकरीबन एक घंटा लगा था और बेक हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा केक बिल्कुल रेडी हो गया था। बाकी केक बिल्कुल परफेक्ट बना था, लेकिन बस सेंटर्स थोड़ा सा बैठ गया था मेरी अपनी ही गलती की वजह से। उसके बाद जी केक मैंने रखा ठंडा होने के लिए और मैं आ गई थी खाना बनाने के लिए। खाने में आज मैं बना रही थी तवा चिकन। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी भी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है, लेकिन आज फिर से शेयर कर देती हूँ। बहुत ईजी और बहुत मज़ेदार रेसिपी है। चिकन लिया, उसके ऊपर एक चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, थोड़ा सा सिरका डाला, इसको रख दिया मैरिनेट होने के लिए। एक कप भर के दही का ले लिया, उसके अंदर हस्बे जायका आप लोगों ने नमक, लाल मिर्च, चिली, रेड चिली फ्लेक्स, धनिया जीरा पाउडर और गरम मसाला, ये चीज़ें डालकर मिक्स कर लेना है और इस दही के मिक्सचर को इस चिकन के ऊपर डालकर मैरिनेट होने के लिए रख देना है। जितना टाइम आपके पास है मैरिनेट कर लें, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है जी। उसके बाद जब हमारा चिकन हो जाएगा मैरिनेट, तो चिकन को मैरिनेट जितनी देर में हो रहा था साथ में मैंने रोटियां वगैरह बना ली थी और पैन को हम लोगों ने क्या कर लेना है, प्री हीट कर लेना है, बगैर कोई ऑयल लगाए, बगैर कोई चीज़ लगाए। तो यहाँ पे जो हमारा चिकन है ना, ये हमारा जब एक तरफ से कलर आ जाएगा तब हम लोगों ने दूसरी तरफ इसका साइड चेंज कर देनी है। जब हमारा साइड दोनों साइड से पक जाएगा फिर हमने नेक्स्ट फर्दर कुकिंग करनी है। जितनी देर में ये सारा काम हो रहा था मैंने अपना किचन वगैरह सारा क्लीन कर लिया था। और यहाँ पे देखें जी, जो चिकन है वो मेरा दोनों तरफ से इसका कलर आ गया है। और अब इसके ऊपर मैंने क्या किया है, इसके ऊपर दही डाल दिया है। दही डाल के तो इसको मैं बिल्कुल हल्की आंच करके ना कवर करके रख दूंगी ताकि ये दही के पानी के अंदर ही हमारा जो चिकन है ना वो अच्छे से पक जाएगा। चिकन मेरा ऑलरेडी सारा पक चुका था। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा घी डाला है, दो चम्मच से ज़्यादा घी नहीं डलेगा। और इसके ऊपर हमने ये सारी सब्जियाँ डाल देनी है। आप, आप अपनी मर्ज़ी की सब्जियाँ वगैरह डाल सकते हैं। मैंने प्याज, सब्ज़ मिर्च और, और जो है टमाटर, ये चीज़ें डाल के इसको दो मिनट के लिए पकाया था और मेरा ज़बरदस्त तवा चिकन हो गया था रेडी। फिर हमारे घर अचानक से गेस्ट आ गए थे, गेस्ट वगैरह को खाना दिया। उसके बाद यहाँ पे मेरे खाने की बारी थी। इस चिकन की रेसिपी को आपने लाजमी ट्राई करना है, बहुत मज़ेदार और बहुत क्विक सी रेसिपी है। अच्छा जी, उसके बाद जितने मैं काफ़ी बिज़ी थी तो मेरी सिस्टर ने जो है ना फॉन्डेंट लेकर केक को कवर वगैरह करके सारी चीज़ें तैयार कर ली थी। फिर मैंने मीरब का शूट किया और उसके बाद हम लोग ना आज चले गए थे बाहर। अच्छा जी, बाहर हम लोग का ना बिल्कुल सडन प्लान बना था कि चलो अभी बाहर चलते हैं। तो बाहर जाके सबसे पहला जो हमारा स्टॉप था ना, हम लोगों ने खाए गोलगप्पे। और यार गोलगप्पे इतने स्पाइसी थे कि मीरब की वजह से मैंने तो खाए भी बिल्कुल कम और पानी तो मैंने एक कतरा भी नहीं लगाया। तो बस गोलगप्पे खा के सबका मुंह जलने लग गया था। तो हमने बस फिर वापसी का प्लान किया, लेकिन वापसी में आते आते हमें जो है ना वो तिक्कों का एक स्पॉट नज़र आ गया जो कि बहुत मज़ेदार तिक्के थे। तो हम सब ने जो है ना वो बैठ के टिक्के खाए। बस ये नहीं होता कि अगर आप बाहर जा रहे हो तो पेट भरने के लिए जा रहे हो, बस ऐसे एक एक दो दो बाइट ले लो, एक एक दो दो चीज़ें खा लो, मज़ा आ जाता है। तो बस ये टिक्के और इतने मज़ेदार टिक्के थे, हम लोगों ने टिक्के वगैरह इंजॉय किए। और फिर हम लोगों ने ना जाना था एटीएम करने, तो एटीएम हमने किया तो साथ ही ना कोल्ड कॉफ़ी का स्पॉट था, तो हमने सोचा कि भाई चलो आज लगे हाथ को कोल्ड कॉफ़ी भी पी लेते हैं। फिर कोल्ड कॉफ़ी वगैरह पी और यार इतनी मज़ेदार कोल्ड कॉफ़ी थी। और मज़े की बात बताऊँ, पहली दफ़ा मुझे पता चला कि हमारे सिटी में कोल्ड कॉफ़ी मिलती भी है। लेकिन जी बस बड़ा मज़ा आया। और यही था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग। उम्मीद है आपको भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट करना ना भूलिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि मैं नई नई वीडियोस रोज़ आपके साथ शेयर करती रहूँ। तो बस जी आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।